परुखाबाद से खबर है परुखाबाद कमाल गंज में भाजपा सांसद मुकेश राजपूत ने पीटा काट कर नब निर्मार धीन रेलवे ब्रिज का घाटन किया लगभग देड करोड की लागत से बनी रेलवे ब्रिज बनाने का प्रस्ताव भाजपा नीता डॉक्टर द राजपूत तथा जेपी कटियार और अस्थानिय नागरिकों द्वारा दिया गया था इस प्रस्ताव को तथा छेत्र के रेलगाडी द्वारा यात्रा करने वाले नागरिकों की समस्या को ध्यान में रखते हुए आज सांसद के सफर प्रयासों से रेलवे ब्रिज का सपना पूरा हुआ सांसद मुकेश राजपूत ने अपने संबोधन भी दिया इस दोरान उनोंने कहा कि हमारा हर संभव प्रयास रहेगा कि कमाल गंज स्टेशन पर अधिक से अधिक गाडियों का स्टाफ हो तथा कमाल गंज से बरेली कमाल गंज से ही चावा के लिए और अन्य ज प्रयागराज के लिए बनारस के लिए जो भी मांगे बड़ी जो अभी लंबी रूट की जो रूट है उनके तो जो होता है कि मानक होता कि इतनी दूली पर गाड़ियां रुखी गया और समय करमे दिखता हुंकि जो भी सम्भव होगा उसे रुखाने का इस प्रयाव कराने प्रयास करेंगे लेकिन सरकार का मन्ना है कि यह इस पीड ट्रेने है यह जो लांग रूट की ट्रेने हैं वो ठोड़ी सी फास्ट रहें कम ठैराव हो लेकि तभी उट पैसीने ठेनों में कंबड हो जाई और पैसा पैसीने से तो पैसा लगेगा श्रेया और वह लोकल टेनर पैसे नहीं को इत्रहें, पैसी नहीं को इत्रहें चलें आर्ये के तेरा हो लेको, वो देखते हुए जो मी सम्मा होगा फिरा प्राप्राइस के नहीं पाचे लोगा।